कल रात एक बजे के करीब जनपद बहराइच के देहात कोतवाली अंतर्गत डीहा गांव के पास भयंकर सड़क हादसा हुआ, जिसमें करीब पांच लोग घायल हो गए, जबकि एक 22 दिन के नवजात शिशु की मौत हो गई। घायलों को पुलिस ने देर रात जिला अस्पताल में भर्ती करवाया था, जहां से बताया जा रहा है कि दो तीन लोगों को हालात गंभीर होने के कारण लखनऊ ट्रामा सेंटर रेफर किया गया है। बताया जा रहा है देर रात एक कंटेनर ट्रक और मारुति कार की आमने सामने से जोरदार भिड़ंत हुई है। कार में सवार लोग इकौना इलाके के अकबरपुर गांव के निवासी बताए जा रहे हैं। मिली जानकारी के मुताबिक अकबरपुर गांव में एक नवजात शिशु की तबीयत रात को खराब होने लगी तो घर के लोग कार में सवार होकर जिला अस्पताल बहराइच दिखाने के लिए जा रहे थे। जैसे ही यह लोग बहराइच में दाखिल होते कि डीहा के पास सामने से कंटेनर ने टक्कर मार दी। सबसे दुख की बात यह है कि इस हादसे में कई लोगों के हाथ पैर टूट गए, वहीं एक नवजात शिशु की भी मौत हो गई।